नमस्कार, गुड मॉर्निंग दोस्तों, मैं हूं सिद्धार्थ, स्वागत करता हूं आपको Defence Updates INDIA में। चलिए आज का अपडेट्स शुरू करते हैं। आज की पहली अपडेट हमारा इंडियन Navy को लेके है। इंडियन Navy के लिए टोटल 11 वेसल को बनाया जाएगा। उसमें से 5 वेसल नेवल सपोर्ट वेसल होने वाली है और 6 वेसल मिसाइल वेसल होने वाली है। पहले हम बात करते हैं जो नेवल सपोर्ट वेसल है उसके बारे में। इस वेसल को हिंदुस्तान शिपयार्ड लिमिटेड ने तुर्की का एक शिप बिल्डर अनाडोलू शिपयार्ड के साथ इस वेसल को टेक्नोलॉजी ट्रांसफर के तहत India में बनाने वाली है। इस प्रोजेक्ट का टोटल कॉस्ट 1.5 बिलियन से 2 बिलियन तक रहने वाली है और एचएसएल की तरफ से कहा गया है कि जब इस शिप का ऑर्डर दिया जाएगा उसका 4 साल बाद इसका फास्ट शिप को इंडियन Navy को डिलीवर कर दिया जाएगा। इस वेसल का लेंथ लगभग 230 मीटर रहने वाली है। इसका डिस्प्लेसमेंट पैंतालीस हज़ार टन रहने वाली है और इस वेसल को फ्यूल और वारशिप के लिए जो भी रिक्वायरमेंट रहेगा उसको कैरी करने के लिए यूज किया जाएगा। एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि 2021 अक्टूबर में, यानी इसी साल अक्टूबर में इस वेसल का ऑर्डर दे दिया जाएगा। और जो दूसरा वेसल होने वाली है वो नेक्स्ट जनरेशन की मिसाइल वेसल होने वाली है। इस वेसल को कोचिन शिपयार्ड ने दस हज़ार करोड़ रुपए में बनाने वाली है। इस प्रोजेक्ट में टोटल 6 वेसल को बनाया जाएगा। ये सारे वेसल कोरा क्लास की कॉर्वेट होने वाली है। इसका डिस्प्लेसमेंट 3000 से 4000 टन होने वाली है। इसका स्पीड 35 नॉट्स यानी 65 किलोमीटर पर आवर होने वाली है। इसका रेंज 5200 किलोमीटर होगी और इसमें 80 सेलर्स और 13 ऑफिसर्स रह सकते हैं। अगर बात करते हैं इसका सेंसर के बारे में, इसमें passive detection system, fire control radars and air surveillance radars भी दिया गया है और इसमें इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर और डिकॉय सिस्टम के लिए चाफ डिकॉय सिस्टम को इंस्टॉल किया गया है। इसमें आर्मामेंट के रूप में एक एम आर गन जिसकी रेंज है 15 किलोमीटर उसको दिया गया है। एक क्लोज इन वेपन सिस्टम यानी सी I W S system को दिया गया है, जो कि एक एंटी मिसाइल डिफेंस सिस्टम है। अपनी शिप को शॉर्ट रेंज मिसाइल जो इसकी तरफ आ रहा होगा उससे शिप को बचाने वाली है। और इसके साथ साथ 8 सरफेस टू सरफेस मिसाइल दिया गया है, जिसमें ब्रह्मोस और निर्भय को यूज किया जाएगा और इसके सिवा इसमें सरफेस टू एयर मिसाइल भी दिया गया है। इस वेसल का डेट अभी तक अनाउंस नहीं किया गया है, लेकिन हो सकता है इसको इसी साल अंत तक अनाउंस कर दिया जाएगा। आज की नेक्स्ट अपडेट हमारा Kalyani m4 जो आर्मर्ड व्हीकल है उसको लेके है। भारत फोर्ज कंपनी को डिफेंस ऑफ मिनिस्ट्री की तरफ से Kalyani m4 vehicle को डिलीवर करने के लिए ऑर्डर मिला है, जिसकी प्राइस 177.95 करोड़ होने वाली है। हम अपने लास्ट वीडियो में बताए थे कि अभी अभी जो इंटरनेशनल एक्सपो चल रहा है अबू धाबी में, वहाँ पर भारत फोर्ज और पैरामाउंट के बीच एक एग्रीमेंट को साइन किया गया, जिसके तहत दोनों ने आर्मर्ड व्हीकल को बनाने वाले हैं, जिसमें Kalyani m4 का और कुछ मॉडिफिकेशन हो सकता है। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, आप लोग वीडियो में देख सकते हैं। और अच्छी बात है कि अभी अभी जो एग्रीमेंट साइन हुआ है उसके जस्ट बाद Kalyani m4 vehicle को इंडियन आर्मी लेने वाली है। और हमारा जो इंडियन आर्मी चाहता है कि इंडिजीनियस कंपोनेंट को इंडियन आर्मी में शामिल किया जाए, उस और एक स्टेप की इजाफा हुआ है। आज की लास्ट अपडेट हमारा India और Mauritius के बीच एक डील साइन हुआ है, उसको लेके है, जिसमें एक स्पेशल 100 मिलियन डॉलर की एग्रीमेंट साइन किया गया है, जिसके तहत दोनों ने अपने अपने डिफेंस और इकोनॉमिक पार्टनरशिप को अपग्रेड करने वाले हैं। और इसके साथ साथ दोनों ने economic cooperation and partnership agreement में साइन किए हैं। इसके तहत India को अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में अपनी बिजनेस को सेटअप करने के लिए हेल्प मिलने वाला है और Mauritius को भी India में अपनी बिजनेस सेटअप करने के लिए हेल्प मिलने वाला है। और India भी एक डोनियर एयरक्राफ्ट और एक एडवांस्ड लाइट ध्रुव हेलीकॉप्टर को Mauritius को दो साल के लिए लीज पर देने वाला है। इस एग्रीमेंट तब साइन हुआ जब हमारा फॉरेन मिनिस्टर एस जयशंकर जी ने Mauritius का विजिट पर गए हुए थे। आज के अपडेट बारे में आप लोग कमेंट करके बता सकते हैं। Okay, thank you, have a nice day.